जिले में पहुंचे भाजपा नेता व भोजपुरी अभिनेता दिनेश लाल यादव निरहुआ ने एक बार फिर समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव पर हमला बोला और कहा कि अखिलेश यादव को आजमगढ़ की बात संसद में करनी चाहिए, लेकिन वे आजम खां की बात करते हैं। उन्होंने कहा कि आने वाले विधानसभा चुनाव में एक बार फिर भाजपा की सरकार बनेगी। निरहुआ ने कहा कि ओवैसी से पार्टी को कोई खतरा नहीं है। वहीं उन्होंने पूर्व मंत्री ओपी राजभर के आए दिन विवादित बयान पर कहा कि उनको पार्टी गंभीरता से नहीं लेती। आजमगढ़ के कोटिला में आयोजित एक ढाबे के उद्घाटन व कोरोना वैरियर्स के सम्मान समारोह में पहुंचे भाजपा नेता दिनेश लाल यादव ने कोरोना महामारी के समय विभिन्न क्षेत्रों में काम किए कोरोना वैरियर्स को सम्मान पत्र देकर सम्मानित किया। इस दौरान दिनेश लाल यादव ने कहा कि आजमगढ़ की जनता ने अखिलेश यादव को चुना कि वे संसद में आजमगढ़ की बात करें, लेकिन वे संसद में केवल आजम खां की बात कर रहे हैं। उनको आजमगढ़ व आजम खां में अंतर नहीं पता है। उन्होंने कहा कि आजमगढ़ के लोगों ने जब गलत आदमी को चुना है तो थोड़ी बहुत समस्या तो उठानी ही पड़ेगी। वर्ष दो हज़ार बाईस में योगी आदित्यनाथ को एक बार फिर जनता प्रदेश में लाने के लिए आतुर है। उन्होंने धरातल पर काफी काम किया है, सबको सुविधाएं मिल रही हैं, राशन मिल रहा है। कोरोना काल में बाहर फंसे लोगों को सरकार वापस लाई। आज प्रदेश की कानून व्यवस्था सही हो गई है, इसलिए जितने निवेशक हैं वे प्रदेश में आना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि आज प्रदेश में सड़कों का जाल बिछा है, इसलिए जनता ये सब देख रही है और वर्ष दो हज़ार बाईस में भाजपा की सरकार बनेगी। दिनेश लाल यादव ने कहा कि चाहे राहुल गांधी हों या अखिलेश यादव, ये लोग समय के साथ नहीं बदले। ये लोग परिवारवाद, जातिवाद की राजनीति छोड़ देते तो और बाकी लोगों को मौका देते तो शायद उनकी पार्टी सत्ता में आ सकती थी। दिनेश लाल यादव के आजमगढ़ के सदर विधानसभा से विधायक के चुनाव लड़ने की बात को उन्होंने अफवाह बताया। उन्होंने कहा कि चुनाव में जिन लोगों ने मेहनत की थी उनके लिए वे प्रचार करेंगे। ए I am I am के चीफ ओवैसी के बारे में दिनेश लाल यादव ने कहा कि अखिलेश से बढ़िया ओवैसी हैं। वहीं पूर्व मंत्री ओम प्रकाश राजभर के बारे में दिनेश लाल यादव ने कहा कि वे दल बदलू हैं, आज इस पार्टी और कल उस पार्टी में, इसलिए उनकी किसी भी बात को पार्टी गंभीरता से नहीं लेती है।
देखिए, मैं पहले तो एक गायक हूं, एक एक्टर हूं और एक देश का जिम्मेदार नागरिक होने के नाते मुझे अगर कुछ अपने लोगों के लिए, अपने समाज के लिए, अपने भाइयों के लिए, अपने जिले के लिए, अपने देश के लिए समय निकालना पड़ता है और कुछ उनके लिए करना पड़ता है तो उसके लिए भी मैं तैयार रहता हूं। और मेरा राजनीति में आने का यही कारण था कि मैं यहाँ राजनीति में रह के अपने लोगों की बात, अपने लोगों का दुख दर्द सरकार तक पहुंचा सकूं। कोई एक ऐसा व्यक्ति होना चाहिए जो हमारे लोगों के बीच क्या समस्याएं हैं उनको सरकार तक पहुंचा सके। तो मैं अपना काम करते हुए ये भी काम करता रहता हूं। ध्यान तो दिया जाता है, पर बात वही है कि जो यहाँ के सांसद हैं जिनको आपने चुना है, वो जब जाते हैं, आपने आजमगढ़ का सांसद चुना, इसलिए चुना कि जब वो संसद में जाए तो आजमगढ़ की वकालत करें, आजमगढ़ के बारे में बात करें। वो वहां सिर्फ आजम खान की बात करते हैं। उनको आजमगढ़ और आजम खान में अंतर ही समझ में नहीं आता है। उनको पता ही नहीं चलता है कि उनको चुना गया है आजमगढ़ की वकालत करने के लिए, आजम खान की वकालत करने के लिए नहीं। तो आप लोगों ने जब गलत आदमी को चुना है तो थोड़ा तो आप लोगों के साथ गलत होगा। दो हज़ार बाईस में पूरी तरह से जो जनता है वो तैयार है फिर से योगी आदित्यनाथ जी को लाने के लिए, क्योंकि जिस तरह का कार्य उन्होंने किया, आप देखिए, आप खुद ही गवाह हैं, आप लोग भी यहीं से हैं, सबके घर में राशन पहुंचा है, अभी भी पहुंच रहा है, सब लोगों को जो है सुविधाएं मिली है स्वास्थ्य से लेके और हर क्षेत्र में। और जो लोग बाहर फंसे हुए थे उनको भी सकुशल लेके आए हमारे जो योगी आदित्यनाथ जी हैं, हमारे मुख्यमंत्री जी हैं। और आज जो है जितने निवेशक हैं वो उत्तर प्रदेश में आना चाहते हैं। उत्तर प्रदेश में जितनी सड़कों का जाल आज बिछा है, आज के पहले कभी नहीं हुआ था। तो जनता भी देख रही है और जनता तैयार है दो हज़ार बाईस में फिर से महाराज जी की सरकार बनाने के लिए। मुझे तो नहीं लगता है कोई चुनौती दे पाएंगे, क्योंकि उनकी जो राजनीति की स्टाइल है बहुत पुरानी हो चुकी है और उससे दुनिया बहुत आगे निकल चुकी है। एक समय था जब उस तरह की राजनीति का चलता था और लोग जातिवाद, परिवारवाद, इस तरह की राजनीति में भरोसा करते थे। पर अब मुझे नहीं लगता है कि आज के दौर में, आज के समय में इस तरह की राजनीति का कोई भी वजूद बचेगा। तो पूर्वांचल हो या उत्तर प्रदेश हो या हिंदुस्तान का कोई भी कोना हो, जातिवाद, परिवारवाद की राजनीति करने वाले लोग कहीं नहीं टिकेंगे। और ये आप चुनाव में देख लीजिएगा। <clears throat> जो मेरी टीम है वो आजमगढ़ में पूरे समय एक्टिव रहती है और आजमगढ़ की हर समस्या, वो चाहे स्वास्थ्य की समस्या हो, वो चाहे किसी सड़क की समस्या हो, किसी को कोई समस्या है तो वो हमारी टीम जो है मेरे तक लेके आती है और मैं लेके मुख्यमंत्री जी तक पहुंचता हूं। तो इसलिए उन्होंने कहा था कि आजमगढ़ की जितनी समस्याएं हैं वो सरकार तक पहुंचाने का काम तो यही निरहुआ ही करते हैं, जिनको सांसद चुना है वो तो कभी करते ही नहीं है। तो इसलिए उन्होंने कहा था। ये वही अखिलेश यादव जी हैं जो एक बार चाहते थे और उन्होंने ये काम अच्छा किया था कि वो किसी गुंडे को, किसी माफिया को, किसी ऐसे व्यक्ति को टिकट नहीं देंगे, अपने पार्टी में शामिल नहीं करेंगे। तो वो उनका जो कदम था पूरे उत्तर प्रदेश को अच्छा लगा था कि हाँ, अखिलेश यादव जी चाहते हैं कि जो भ्रष्टाचारी हैं, जो अपराधी हैं, उनको दल से दूर रखा जाए। पर उनके ही दल के लोगों ने उनको करने नहीं दिया, वो कर नहीं पाए और आगे भी वो कर नहीं पाएंगे। कर कौन पाएगा? योगी जी ही कर पाएंगे। चाहे वो गुंडों की सफाई करना हो, माफियाओं की सफाई करना हो, कानून व्यवस्था सुधारना हो, प्रदेश को विकास के पथ पे ले जाना हो, वो कर पाएंगे योगी जी ही। तो मुझे लगता है कि ये बात समझती है पब्लिक भी, जनता भी समझती है। तो मुझे नहीं लगता है कि वो चार सौ का सपना देख रहे हैं, उनको चालीस सीटें भी नहीं आने वाली है।